Hello दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आप लोगों का मेरे चैनल पर। तो आज मैं आप लोगों को अपने किचन का टूर कराऊंगी जो Nonmodularkitchen है और लगभग तेरह बाई सात या फिर तेरह बाई छः इस तरह का कुछ किचन की लंबाई चौड़ाई है और ये Nonmodularkitchen है। अभी इसमें हम लोगों ने मॉड्यूलर नहीं कराया है तो इसे अभी कुछ दिन बाद कराना है। तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ अपने Nonmodularkitchen का टूर शेयर करूं। तो ये मेरा किचन का ये जो एंट्रेंस गेट है वो है और ये आप देखिए एंट्रेंस गेट पे ही मैंने एक बाहर की साइड में एक झालर की तरह डेकोरेशन के लिए लटका रखा है और यहाँ इसमें लीव्स और एप्पल लगे हुए हैं जो मेन गेट पे लगे होने के कारण बहुत अच्छा लगता है और एंट्रेंस में ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको अपने किचन का एक झलक दिखा देती हूँ चारों तरफ से कि किस तरह से दिखता है और क्या लुक है किचन का। उसके बाद मैं आपको एक एक करके अपने सारे किचन का जो भी चीज़ मैंने कैसे ऑर्गेनाइज़ किया है वो चीज़ मैं आप लोगों को एक एक करके दिखाऊंगी। तो ये था मेरे किचन का एक झलक और अब मैं आपको दिखाऊंगी किचन के मेन गेट के पास ही ठीक सामने ही फ्रिज रखा हुआ है। आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे प्लेटफॉर्म के पास और गेट के बीच में एक जगह बना हुआ है जहाँ पे फ्रिज बहुत अच्छे से आ गया है और फ्रिज के ऊपर मैंने कुछ बास्केट्स रखे हैं और बास्केट में कुछ ज़रूरी सामान सब है किचन के। और यहाँ एक फ्लावर पॉट है, एक मनी प्लांट है और एक बास्केट में नोट पैड रखे हुए हैं, नोटबुक और पेन जो ज़रूरी सामान लिखने के लिए किचन के। उसके बाद यहाँ कॉर्नर में प्लेटफॉर्म के कॉर्नर में है एक जूसर है, सॉस का बोतल है और यहाँ कॉर्नर में थ्री साइड स्टील का एक रैक है जो कि किचन में अभी कोई रैक नहीं है तो इस तरह से कोई भी रैक या अलमीरा नहीं है तो मैंने ये कॉर्नर रखा है जिससे छोटे-मोटे डेली के जो किचन के सामान हैं जैसे चीनी, चाय पत्ती, कॉफ़ी मग, कॉफ़ी, घी, ये सब सामान इसमें अच्छे से रखे हुए हैं। उसके बगल में ही एक ट्रे में मैंने यहाँ पे थर्मस में गर्म पानी करके रखा है, जो भी ठंड के दिनों में गर्म पानी पीना चाहता है वो आसानी से इससे लेके पी लेते हैं। उसके बाद एक और बोतल में ठंडा पानी रखा है जो किचन के काम में आता है खाना बनाने में। उसके बाद यहाँ पर एक मसाले का रैक है, रिवॉल्विंग मसाले का रैक मैंने रखा है। ठीक उसके बगल में एक चॉपिंग बोर्ड है जो यूज़ में नहीं आता, उसमें ये नमक है, सेरेमिक के बोतल में रखा हुआ नमक है और चम्मच स्टैंड में चम्मच है, चक्कू छुरी है और ये कप का स्टैंड में कप है। फिर उसके बाद यहाँ पर एक विंडो है, विंडो पे मैंने एक पॉट रखा है डेकोरेशन के लिए और बगल में आंवले का अचार है जो धूप इसमें लगता रहता है तो यहाँ पे मैंने इसे रखा है। और ठीक इसके सामने इंडक्शन रखा हुआ है और मैंने मेन खिड़की के सामने यहाँ पर गैस नहीं रखा है।
क्योंकि ये खिड़की उत्तर दिशा की ओर है और हमारे यहाँ उत्तर दिशा की ओर फेस करके खाना नहीं बनाया जाता है, इसलिए हम लोगों ने गैस को पूरब और पश्चिम दिशा की ओर रखा है, जिससे मेरा फेस पूरब की ओर पड़ता है और खाना बनाने में यहाँ पे आराम होता है, सुविधा होती है। और यहाँ काउंटर टॉप हमने खाली रखा है क्योंकि यहाँ पे किचन में जो भी काम होते हैं खाना बनाने में आसानी होती है। यहाँ पे मैंने कुछ भी सामान नहीं रखा है। गैस के बगल में ही सिल है जो इसमें छोटे थोड़े बहुत मसाले पीसने होते हैं, जैसे अदरक, लहसुन, वो मैं पीस लेती हूँ। उसके बगल में ही ऊपर में आरओ है और आरओ के ठीक बगल में एक स्टेनर बर्तन है, स्टील का बर्तन रैक है। और यहाँ दो बास्केट में कटोरी और प्लेट के लिए मैंने दो बास्केट रखे हैं और नीचे सिंक एरिया है और सिंक एरिया का मैंने अलग से video बना के रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी इस video के। और सिंक एरिया के नीचे डस्टबिन है और यहाँ पे वाइपर है और सिंक एरिया के पास मैंने एक डोरमेट रखा है जिससे पानी वानी गिरने पर आसानी से ये इससे मैं पोंछ देती हूँ। उसके बगल में यहाँ पे ये देखिए तो थ्री रैक्स है, लोहे का थ्री रैक वाला स्टैंड है जिसमें आलू, प्याज, लहसुन रखा जाता है। यहाँ पे एक बर्तन का बड़ा सा स्टील का बास्केट है जिसमें बड़े बर्तन को धो के वॉश करने के बाद मैं रखती हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक रैक है रेड कलर का, दो रैक है और एक ट्रे है जिसमें बहुत सारे किचन के ज़रूरत के राशन के सामान है और जो स्टोर करने वाले राशन के सामान है वो यहाँ पर बड़े-बड़े डब्बों में मैंने रखा है। तो इस तरह से मैं अपने किचन के सामान को सबको ऑर्गेनाइज करके रखी हूँ। और ठीक सिंक एरिया के बगल में ही टॉवल हैंग करने के लिए लगाया हुआ है जो स्टील का है। और उसके बगल में मैंने दो दीवार पे स्टिकर हुक लगाया है और जिसपे छोटे-मोटे यूज़ के जैसे अदरक घिसने वाला, आलू काटने वाला, ये सब लगा हुआ है, आलू छीलने वाला। उसके ठीक बगल में ही मैंने कुछ DIY से डेकोरेशन के पीस बनाए हैं किचन के लिए, जो किचन के वेस्टेज स्पून थे उससे। और यहाँ पे मैंने एक पे टूथपिक रखा हुआ है और मैंने इसे कुछ फेरी लाइट से डेकोरेट किया है जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। और इस DIY का भी video का लिंक मैं इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से किचन को मैंने डेकोरेट किया है और ऑर्गेनाइज़ किया है। तो अभी ये Non Modularkitchen है, तो इस तरह से मैंने अपने इस किचन को ऑर्गेनाइज़ किया है। तो अगर ये video आपको अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल बटन नज़र आएगा, उसे हिट ज़रूर करें ताकि मेरे आने वाले video के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। तब तक के लिए बाय बाय।